हेलो एवरीवन तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत ही सुंदर Yellow flowers का डिज़ाइन। मटेरियल रिक्वायर्ड अब आप लोगों की स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। ये मैंने 18 बाई 18 साइज़ का कपड़ा ले लिया है। अब एक फ्रेम की हेल्प से मैंने अपने इस कपड़े के ऊपर एक सर्कल बना लिया है। इस सर्कल के ऊपर मैंने ड्राइंग कहाँ की है उसकी मार्किंग मैं आपको एक छोटे सर्कल पे बना के दिखा रही हूँ। मेरा पूरा का पूरा वो बड़ा सर्कल वीडियो में नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने आपको इस पे बना के दिखा दिया है। तो चलिए करते हैं ड्राइंग स्टार्ट। ये ड्राइंग बहुत ही इजी है। इस ड्राइंग को मैंने वीडियो के लिए पेंसिल से बनाया है। आप जब बनाएंगे तो आप कोई चौक या लाइट सा पेंसिल कलर यूज़ करें, अदरवाइज़ इस पेंसिल के निशान आपकी पेंटिंग के नीचे से दिखाई देंगे और आपका डिज़ाइन अच्छा नहीं लगेगा। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि ये ड्राइंग बहुत ईजी और बहुत सिंपल है। एक पॉइंट जो मैं आपको पहले बताना भूल गई, जो सर्कल आप बनाएंगे आप मेक श्योर करेंगे कि वो सर्कल आप अपने कपड़े के सेंटर में बनाएं ताकि स्टिचिंग करते वक्त आपका डिज़ाइन ऊपर नीचे नहीं हो। इस डिज़ाइन में मेन फ्लावर पे मैंने फाइव पेटल्स बनाई हैं, सेकंड वाले फ्लावर में मैंने फोर पेटल्स बनाई हैं और लास्ट वाले फ्लावर्स में हम थ्री पेटल्स बनाएंगे। उस हिसाब से आप अपने ड्राइंग को एडजस्ट कर लेंगे। कलरिंग करने के लिए अब मैंने ये लिया है लेमन येलो शेड और मैंने लिया है अपना सिक्स नंबर का राउंड ब्रश। जो हमने ड्राइंग करी है उसके ऊपर देखिए मैं सिंपल अपने ब्रश से कलर को अप्लाई कर रही हूँ और मैं ऐसे ही अपने सारे फ्लावर्स के बॉर्डर्स के ऊपर कलर को अप्लाई कर लूँगी। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कैसे। सारे फ्लावर्स करने के बाद जो नंबर वन फ्लावर था जिसको हमने सबसे पहले बॉर्डर बनाया था, अब आप उसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन में मैं कैसे कलर से उसमें शेडिंग दे रही हूँ। जो बॉर्डर बनाया है उससे बस अब आपने फ्लावर के अंदर उस कलर को मूव करना है और ये जो गैप मैंने बीच में छोड़ा है वाइट वाइट, उस गैप को आप ज़रूर छोड़ेंगे, उससे हमारी शेडिंग का इफेक्ट आएगा। अगर ये सारा लेमन येलो कलर बिल्कुल फिल हो जाएगा तो हमारा शेडिंग इफेक्ट नहीं आएगा। अब मैंने लिया है गोल्डन येलो शेड और एग्जैक्टली सेम तरीके से जैसे हमने लेमन येलो से किया था, एग्जैक्टली सेम तरीके से हम गोल्डन येलो से भी कर लेंगे। इसमें भी हम पहले सारे के सारे बॉर्डर्स बनाएंगे सारे फ्लावर्स के और फर्स्ट फ्लावर से जिसे स्टार्ट किया था उससे शेडिंग देना शुरू करेंगे। थोड़ी देर उसको टाइम मिल जाता है तो उसमें वो हल्का सा शेड जो होता है ड्राई हो जाता है और उससे हमारा शेडिंग का इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। ज़्यादा गीला कलर हम मूव करते हैं तो हमारा शेडिंग नहीं आता है, वो मिक्सिंग हो जाता है। अगर आपके वहाँ मौसम बहुत ठंडा है तो आप चाहें तो एक दो मिनट होल्ड करने के बाद अपनी शेडिंग का इफ़ेक्ट दें। और अब ये मेरे सारे के सारे फ्लावर्स शेडिंग होने के बाद कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं। अब हम करते हैं स्टेप नंबर टू। इसके लिए मैंने लिया है येलो ऑकर शेड और यही सिक्स नंबर का राउंड ब्रश। और ये देख सकते हैं आप जो फ्लावर के बीच का हिस्सा होता है उसमें मैंने येलो ऑकर से शेप दे दी है, सर्कल्स बना दिए हैं और सेमी सर्कल्स बना दिए हैं।
अब मैंने लिया है ट्रिपल ज़ीरो ब्रश और वाइट कलर और आप देख सकते हैं जो हमारे कर्व्स थे, जो शेप्स थी हमारे फ्लावर की, उसको मैंने कैसे वाइट कलर से शेप दे दी है। अब मैंने लिया है ब्लैक कलर और वही ट्रिपल ज़ीरो ब्रश और अब मैं अपने फ्लावर को थोड़ी थोड़ी सी अपने ब्रश की हेल्प से शेप दे दूँगी। आपने ध्यान रखना है कि ये जो बॉर्डर की तरह नहीं बनना चाहिए, बस हल्की हल्की सी हमने ब्लैक कलर से उसको एक हल्का सा शेप देना है फ्लावर का और इसको प्रॉपर बॉर्डर नहीं देना है। और अब हमने हमारे फ्लावर के सेंटर वाले एरिया में ऐसे हमने छोटी छोटी सी पतली पतली सी लाइंस बना लेनी है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने कैसे बनाई है। ये लाइन आपने अंदर से बाहर की साइड पे करनी है, ऑपोजिट डायरेक्शन में नहीं करनी है। और ये हमारा डिज़ाइन अब कुछ ऐसा दिखाई देगा। तो चलिए अब हम करते हैं स्टेप नंबर फोर। इसके लिए लिया है मैंने सैप ग्रीन कलर और सिंपल सिक्स नंबर का राउंड ब्रश और उससे मैं हमारी लीव्स बना लूँगी। ये लीव्स मैंने ड्रॉ नहीं की हैं, ये मैं अपनी मर्ज़ी से रैंडमली कहीं भी छोटे छोटे लीव्स बना लूँगी। सारे पैटर्न में आप अपने हिसाब से लीव्स बना लेंगे, लेकिन ये जो जॉइंट एरिया है जहाँ पे हमने दोनों फ्लावर्स को जॉइन करना है, वहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कैसे लीफ बनाया है। थ्री लीव्स मैंने एक साइड से बनाए हैं और थ्री लीव्स मैंने दूसरी साइड से बनाए हैं, ताकि हमारे जो चारों पॉइंट्स हैं जहाँ पे हमारे फ्लावर्स जॉइन होंगे वहाँ पर सेम डिज़ाइन दिखाई दे और उससे एक अच्छी लुक आती है। सारे लीव्स बना के आप इनको ड्राई होने दें और उसके बाद आपने ट्रिपल ज़ीरो ब्रश और ब्लैक कलर और उसकी हेल्प से लाइंस बना दें लीव्स के बीच में। और रेडी होने के बाद हमारा डिज़ाइन कुछ ऐसा दिखाई देगा। मैंने ये दो डिफरेंट स्टाइल से बनाए हैं, आप भी बहुत आराम से अपने लिए बना सकते हैं। अगर आपको ये डिज़ाइन और ये पैटर्न अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप अपने घर के लिए बनाएं तो प्लीज़ मेरे साथ एक बार ज़रूर शेयर करें। Thank you.